बच्चों, बात 1907 की है। कांग्रेस का सूरत में अधिवेशन चल रहा था और कांग्रेस के नए अध्यक्ष को चुनना था। गरम दल के नेता चाहते थे कि बाल गंगाधर तिलक को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाए, लेकिन नरम दल के नेता ऐसा नहीं चाहते थे। बस इसी बहस में भीड़ में से किसी ने मंच पर एक जूता फेंका और वो नरम दल के सबसे बड़े नेता फिरोज शाह मेहता को आकर लगा। बच्चों, ये बात इतनी बड़ी हो गई कि इस बात पर कांग्रेस का विभाजन हो गया, गरम दल के नेताओं को कांग्रेस से निष्कासित कर दिया गया और कांग्रेस विभाजित हो गई। ये शायद भारतीय राजनीति का सबसे पहला जूता कांड था, जिस कारण कांग्रेस का 1907 में विभाजन हुआ। है ना इंटरेस्टिंग? कल ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ फिर मिलूंगा आज की बात में।